हेलो फ्रेंड्स, आज हम Article 32 में दिए गए पांचों Writs को डिटेल में कवर करेंगे। हमने पिछली वीडियो में देखा था कि हमारा constitution हमें छह Fundamental Rights देता है, जो कि हमें constitution के पार्ट थ्री में देखने को मिलते हैं, Article 12 से Article 35 तक। और इन्हीं आर्टिकल्स में से एक आर्टिकल है Article 32, जो हमें राइट देता है कि अगर हमारे किसी भी Fundamental Rights का वॉयलेशन होता है तो हम Supreme Court को अप्रोच कर सकते हैं। यानी अगर हमारा फंडामेंटल राइट वॉयलेट होता है तो Article 32 हमें ये पावर देता है कि हम Supreme Court में रिट पिटीशन डाल सकते हैं। और यही Article 32 Supreme Court को भी ये पावर देता है कि वो हमारी रिट पिटीशन को एग्जामिन करके एक रिट इशू कर सकता है हमारे Fundamental Rights को रिस्टोर करने के लिए। अब क्वेश्चन ये है कि ये रिट होती क्या है। तो बेसिकली रिट जो है वो एक ऑर्डर होता है जो कोर्ट इशू करता है in the form of warrant, direction, command या फिर ऑर्डर की तरह। ये रिट जो है ये पांच तरह की होती हैं और ये पांच Writs हैं Habeas Corpus, Mandamus, Prohibition, Certiorari और Quo-Warranto. सबसे पहले शुरू करते हैं Habeas Corpus से। Habeas Corpus, इस रिट का मेन पर्पस है सिटीजन्स की लिबर्टी को प्रोटेक्ट करना, ताकि उन्हें इलीगल डिटेंशन या अरेस्ट से प्रोटेक्ट किया जा सके। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जब भी किसी इंसान को डिटेन किया जाता है तो हमें पता है कि Article 22 उसे ये राइट देता है कि उसकी अरेस्ट के 24 घंटे के अंदर अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने ले जाना ज़रूरी है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो 24 घंटे के बाद पुलिस उसे अपनी कस्टडी में नहीं रख सकती है, क्योंकि 24 घंटे के बाद इसे इलीगल डिटेंशन माना जाएगा। और ऐसी स्थिति में जो एग्रीव्ड पर्सन है वो Supreme Court में Habeas Corpus की रिट पिटीशन डाल सकता है। बट ऐसा भी हो सकता है कि पुलिस की इस इलीगल डिटेंशन के दौरान वो ऐसी स्थिति में हो ही ना कि वो Supreme Court को अप्रोच कर पाए। तो इसीलिए उसके जो क्लोज रिलेटिव्स हैं, जैसे कि उसकी मदर, फादर, उसकी वाइफ, भाई या बहन या उसके फ्रेंड्स भी उसके बिहाफ पर Habeas Corpus की रिट पिटीशन Supreme Court में डाल सकते हैं। और इस रिट पिटीशन के रिस्पॉन्स में Supreme Court Habeas Corpus की रिट इशू करके रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटीज़ को ये ऑर्डर देता है कि आप एग्रीव्ड पर्सन को Supreme Court के सामने लेकर आओ। और फिर Supreme Court ये एग्जामिन करता है कि क्या एपिलेंट की डिटेंशन लीगल है। अगर Supreme Court अपनी एग्जामिनेशन में पाता है कि डिटेंशन जो है वो इलीगल है तो वो एग्रीव्ड पर्सन को छोड़ने के लिए निर्देश देता है। और ये जो रिट ऑफ Habeas Corpus है ये सिर्फ पब्लिक अथॉरिटीज़ के खिलाफ नहीं बल्कि प्राइवेट इंडिविजुअल्स के खिलाफ भी एप्लीकेबल है। यानी अगर आपके पड़ोसी ने आपको अपने घर में बंद कर लिया है तो भी आप या आपके रिलेटिव्स Supreme Court में Habeas Corpus की रिट पिटीशन डाल सकते हैं। ये जो वर्ड है Habeas Corpus, ये एक लैटिन वर्ड है और इसका मतलब है टू हैव द बॉडी।
तो ये हुआ Habeas Corpus, इसको हम डन मार्क कर देते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट रिट जो है Mandamus. ये रिट पिटीशन किसी भी पब्लिक ऑफिशियल या कहें कि सरकारी नौकर के खिलाफ की जा सकती है अगर वो अपना काम ठीक से नहीं कर रहा है और उसके इस काम ना करने से आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है। तो इसे भी एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आर्टिकल 19 हमें एक फंडामेंटल राइट देता है कि हम अपने लिए कोई भी प्रोफेशन चूज़ कर सकते हैं, हम जो बिजनेस या ट्रेड करना चाहें वो कर सकते हैं। बट आपको पता है कि कई सारे ट्रेड या बिजनेस के लिए हमें रिस्पेक्टिव अथॉरिटीज़ से लाइसेंस लेना होता है। बट लाइसेंसिंग अथॉरिटी अगर किसी अननेसेसरी रीजंस की वजह से आपको ऑफिस के चक्कर लगवा रहे हैं और आपको लाइसेंस देने से मना कर रहे हैं या फिर रिश्वत मांग रहे हैं, तो ये आपके आर्टिकल 19 का वायलेशन हुआ, क्योंकि इन अ वे वो आपको ये प्रोफेशन चूज़ करने से रोक रहे हैं। और ऐसे केसेस में आप Supreme Court में रिट पिटीशन डाल सकते हैं। Supreme Court mandamus writ issue करके रिक्वायर्ड अथॉरिटीज़ द्वारा ये इंश्योर करेगी कि जो भी ऑफिसर है वो अपना काम करे। Mandamus का मतलब होता है वीक कमांड, और यहाँ पर Mandamus रिट द्वारा Supreme Court कमांड करता है कि रिक्वायर्ड अथॉरिटी अपना काम करे। और ये Mandamus रिट पिटीशन आप कर सकते हैं किसी भी public body, corporation, inferior court, tribunal या फिर गवर्नमेंट के खिलाफ। बट आप प्रेसिडेंट या फिर स्टेट गवर्नर के खिलाफ Mandamus रिट पिटीशन नहीं कर सकते हैं। तो प्रेसिडेंट और स्टेट गवर्नर्स के खिलाफ तो आप ये रिट पिटीशन नहीं कर सकते हैं। बट ऐसे और कौन-कौन से लोग हैं जिनके खिलाफ आप ये रिट पिटीशन नहीं कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो ये रिट पिटीशन आप प्राइवेट इंडिविजुअल्स के खिलाफ नहीं कर सकते, मतलब कि आपने मान लो घर में एक पेंटर बुलाया है और वो अपना काम ठीक से नहीं कर रहा है, तो आप Mandamus उसके खिलाफ इशू नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से जो डिपार्टमेंट की इंस्ट्रक्शंस होती हैं, अगर कोई उसको फॉलो नहीं कर रहा है और आप उसको एनफोर्स कराना चाहते हैं तो ये भी रिट पिटीशन के थ्रू पॉसिबल नहीं है। सिमिलरली अगर कोई ड्यूटी पब्लिक ऑफिसर्स के लिए डिस्क्रिशनरी है, मैंडेटरी नहीं है, तो भी आप Mandamus रिट पिटीशन नहीं डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने किसी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है और वो कॉन्ट्रैक्ट का पालन नहीं कर रहा है तो भी आप इस रिट पिटीशन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ भी आप ये रिट पिटीशन नहीं डाल सकते हैं। तो ये था Mandamus, इसे भी हम मार्क कर देते हैं एज डन। अब देखते हैं prohibition. Writ of prohibition higher court जो है वो अपने से लोअर कोर्ट्स को इशू कर सकते हैं उनकी प्रोसीडिंग्स को रोकने के लिए। एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर एक बंदे ने किसी का मर्डर कर दिया है, पुलिस ने इसकी चार्जशीट बनाई है और केस चलने लगा है लोअर कोर्ट के सामने। इस बंदे ने कहा कि मैं अभी सिर्फ 15 साल का हूँ, बीइंग अ जुवेनाइल इसका केस बाकी बच्चों की तरह जुवेनाइल कोर्ट में ही चलना चाहिए, अदरवाइज़ ये तो इसके फंडामेंटल राइट आर्टिकल 14 का वायलेशन होगा। तो लोअर कोर्ट में इसका केस चल ही रहा था कि इसने Supreme Court में Prohibition रिट डाल दी। Supreme Court ने इसकी रिट पिटीशन को एग्जामिन किया और वाकई पाया कि आर्टिकल 14 का वायलेशन है और इसका जो केस है वो जुवेनाइल कोर्ट को हैंडल करना चाहिए। तो Supreme Court Prohibition रिट को इशू करके लोअर कोर्ट में चल रहे इस केस को स्टॉप करा सकते हैं।
Prohibition का मतलब ही होता है टू फॉरबिड, यानी to order someone to not to do something. तो ये जो रिट है ये हायर कोर्ट अपने से लोअर कोर्ट या ट्रिब्यूनल्स को इशू करते हैं ताकि वो ऐसे केसेस में डिसीजन ना ले पाए जो उनके जुरिस्डिक्शन एरिया से बाहर है, जैसे कि एक एग्जांपल अभी हमने देखा। और ये रिट ऑफ Prohibition जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़ के ही अगेंस्ट पास की जा सकती है। तो ये तो हो गया Prohibition, इसको भी हम मार्क कर देते हैं एज डन। अब देखते हैं Certiorari. Certiorari और Prohibition में डिफरेंस ये है कि जब आपकी प्रोसीडिंग्स लोअर कोर्ट में चल रही है, जजमेंट अभी तक नहीं हुआ है, उस समय हायर कोर्ट में Prohibition के लिए रिट पिटीशन डाल सकते हैं लोअर कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को रुकवाने के लिए। बट अगर फैसला हो चुका है और आप उस फैसले को स्क्वैश करना चाहते हैं, यानी कि ख़त्म करना चाहते हैं, वॉइड करना चाहते हैं, तो आपको पिटीशन डालनी होगी रिट ऑफ Certiorari की। इसको समझने के लिए हम पिछले एग्जाम्पल को Certiorari के पर्सपेक्टिव से समझते हैं। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है कि लोअर कोर्ट ने मर्डर करने के जुर्म में इसे उम्र कैद की सज़ा सुना दी है और सज़ा सुनाने के बाद इस बंदे को कोई बताता है कि तुम्हारे साथ तो अन्याय हो गया, क्योंकि ये जो कोर्ट है ये तुम्हें सज़ा सुना ही नहीं सकता था, क्योंकि तुम अभी जुवेनाइल हो और तुम्हारे तो फंडामेंटल राइट Article 14 का वायलेशन हो गया। बट केस का फैसला तो हो चुका है, तो Prohibition तो हम नहीं लगा सकते। बट अभी भी Supreme Court में अगर रिट पिटीशन डाली जाए Certiorari की, तो Supreme Court इसकी रिट पिटीशन को एग्जामिन करके लोअर कोर्ट के जजमेंट को स्क्वैश कर सकता है Certiorari रिट को इशू करके। Certiorari का मतलब ही होता है टू बी सर्टिफाइड, मतलब हायर कोर्ट ये सर्टिफाई करेगा कि लोअर कोर्ट का जो फैसला है वो सही है या गलत। और ये इस रिट पिटीशन का यानी Certiorari का एक प्रकार से क्यूरेटिव फंक्शन हुआ। Certiorari का एक दूसरा फंक्शन भी है और वो है preventive. Curative function of Certiorari को हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। अब देखते हैं प्रिवेंटिव फंक्शन। यहाँ क्या होता है कि अगर हायर कोर्ट को लगता है कि लोअर कोर्ट अपने ज्यूरिसडिक्शन एरिया से बाहर काम कर रहा है या फिर लैक ऑफ ज्यूरिसडिक्शन है, तो हायर कोर्ट ऐसे केसेस को खुद को ट्रांसफ़र कर सकता है। तो हम देख सकते हैं कि Certiorari फंक्शन करता है प्रिवेंशन और क्योर दोनों के लिए, जबकि Prohibition रिट का फंक्शन है सिर्फ प्रिवेंटिव। और हमने ये भी देखा था कि Prohibition रिट सिर्फ जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल अथॉरिटीज़ के लिए ही एप्लीकेबल है, और ये बात Certiorari के लिए भी एप्लीकेबल थी। बट 1991 में Supreme Court ने निर्देश दिया कि Certiorari जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ के अगेंस्ट भी जारी की जा सकती है। बट हमें पता होना चाहिए कि लेजिस्लेटिव बॉडीज़ और प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट रिट ऑफ Prohibition और Certiorari दोनों की दोनों जारी नहीं की जा सकती हैं। तो ये था Certiorari. अब हम इसे भी मार्क कर सकते हैं एज डन। लास्ट रिट है Quo-Warranto. Quo-Warranto रिट का इस्तेमाल किया जाता है ताकि कोई भी इंसान धांधलेबाजी करके पब्लिक ऑफिस ऑक्यूपाई ना कर पाए। और आप Supreme Court में रिट पिटीशन तब डाल सकते हो जब किसी बंदे के पब्लिक ऑफिस ऑक्यूपाई करने से आपका कोई भी फंडामेंटल राइट वॉयलेट होता है। क्योंकि अगर आप Supreme Court में रिट पिटीशन डालोगे तो आपको बताना ही होगा कि आपका कौन सा फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है।
तो इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो कि एक सरकारी पोजीशन का अपॉइंटमेंट किया गया है जिसका कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं किया गया, एलिजिबल और क्वालिफाइड लोगों से उनकी एप्लीकेशन नहीं ली गई है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वो पोजीशन किसी के लिए पहले से फिक्स कर दी गई थी और ये है फंडामेंटल राइट आर्टिकल 16 का वॉयलेशन, क्योंकि आर्टिकल 16 हमें पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी देने की बात कहता है और अगर हमें अपॉर्चुनिटी दी ही नहीं गई तो इसका मतलब है कि this is a violation of our article 16 जो कि हमारा फंडामेंटल राइट है। और अगर आप रिट पिटीशन डालते हो तो Supreme Court quo warranto writ issue करके कंसर्न अथॉरिटी से ये पूछता है कि आपने किस अथॉरिटी से इस इंसान को इस पद पर नियुक्त किया है या फिर ये इंसान किस हैसियत से इस पद पर बैठा हुआ है। हालांकि Quo-Warranto रिट पिटीशन आप सिर्फ पब्लिक ऑफिसर्स के अपॉइंटमेंट से रिलेटेड ही डाल सकते हो, मिनिस्टर या फिर प्राइवेट ऑफिसर्स के लिए Quo-Warranto एप्लीकेबल नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि करण जौहर अगर कल को एक मूवी बना रहा है तो उस मूवी में बनाने से पहले वो उस एक्टर के लिए भी वो एडवर्टाइज निकाले और एक कंपटीशन अरेंज करे, राइट। बट यहाँ पर एक बात और गौर करने वाली है कि यहाँ पर इस रिट पिटीशन में ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एग्रीव्ड पर्सन ही रिट पिटीशन डाले, कोई भी किसी के बिहाफ पर रिट पिटीशन डाल सकता है। तो ये हो गया Quo-Warranto, यानी पांचों रिट हमने कवर कर ली हैं। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली है कि अगर आपका फंडामेंटल राइट वॉयलेट हुआ है तो रिट पिटीशन आप Supreme Court में डाल सकते हो एज पर आर्टिकल 32। बट अगर आपका फंडामेंटल राइट वॉयलेट नहीं हुआ है और फिर भी आप रिट पिटीशन डालना चाहते हो तब भी आप डाल सकते हो, बट इस केस में आप Supreme Court में नहीं बल्कि हाई कोर्ट में ये रिट पिटीशन डाल सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो उसको लाइक करें, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.